Diplomat Deepak Vohra sir इस वक्त सीधे हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हुए हैं। सर, मैं आप, आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपसे यही समझना चाहती हूं कि Justin Trudeau क्या सिर्फ सत्ता बचाने के लिए भारत से पंगा ले रहे हैं, जबकि उनको पता है कि वो जो भी करेंगे भारत उसके खिलाफ सख्त एक्शन लेगा? ये क्या सिर्फ सत्ता पाने के लिए?
बहुत बहुत आभारी हूँ कि मौका मिला है फिर से आपसे बातचीत करने का। आपने बिल्कुल सही फरमाया है, उसका दिमाग खराब हो गया, बौखला गया है। Ma'am I tell you why. उसकी जो सरकार थी उसको समर्थन मिलता था न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी, वो जगमीत वगमीत कोई व्यक्ति था, और उसने दो महीने पहले अपना या पिछले महीने समर्थन हटा लिया। और क्यों हटाया? बोला Justin Trudeau पूरी तरह से झूठा है और भ्रष्ट है। और लोगों में ये बात फैल गई है, खासतौर से इंडियन कम्युनिटी, सिख कम्युनिटी में, कि इस आदमी पे भरोसा नहीं कर सकते। अब ये उनको बताना चाहता है कि मैं तो आपका भाई हूं, आपका बेटा हूं, आपका शू पॉलिशर हूं, देखिए मैं भारत के साथ कितना सख्त रवैया अपना रहा हूं, आप मेरे लिए वोट करिए। You're absolutely right. और मैम, मेरा मानना है, जो मैं कनाडा के बारे में जानता हूं, वहां उस एरिया में रहा हूं, इलेक्शन अगले साल नहीं होंगी, शायद अगले महीने से पहले ये ट्रूडो साहब की सरकार टूट जाएगी।
Deepak Vohra जी, लेकिन आप, अगर हम ये कहें और आप मुझे बताइएगा क्या हम गलत तो नहीं कह रहे हैं कि अगर जिस तरह से बातें ये कनाडा करता है, ट्रूडो करते हैं, कहीं ना कहीं पाकिस्तान की राह पर ये कनाडा चल रहा है और हालात भी पाकिस्तान जैसे ही होने वाले, आने वाले वक्त में कटोरा लेना पड़ेगा हाथ में।
ये आपको मालूम है कि उसकी इकोनॉमी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, इन्फ्लेशन बड़ा हाई है।
हम्म।
यहाँ पर जब हमारे फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे तो वो बड़ा बोलता था we will be there to defend the right of free speech, और जब उसके ट्रक वालों ने प्रोटेस्ट किया तो अपनी फौज बुला ली उसने। ये दोगला आदमी है, he is a hypocrite, और लोग ये समझ चुके हैं मैम। तो आपने बिल्कुल सही फरमाया, पाकिस्तान की भी जो इंटेलिजेंस वाले हैं वो भी कुछ ना कुछ उकसा रहे हैं, लेकिन वो खेल अब ख़त्म हो गया। फाइनली मैं इतना कहता हूँ मैम, करोड़ों लोग आपका प्रोग्राम देखते हैं, ये india नहीं है जो दूसरी गाल आगे करता है, ये भारत है जो मुंह तोड़ देता है।
नहीं, लेकिन Justin Trudeau को भी तो ये समझ में आ रहा है कि जिस तरीके से वो खालिस्तानियों का समर्थन कर रहे हैं, आतंकवादियों का समर्थन कर रहे हैं, इसी वजह से जो उनको एक तरह से जो पसंद करने वाला रेशियो है वो बहुत कम है। Justin Trudeau क्या ये समझ में नहीं आ रहा कि उनके देश में ही ये लोग पसंद नहीं कर रहे उनकी इस स्ट्रैटेजी को?
उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल को बहलाने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा है कि शायद मैं दोबारा आ जाऊं, ये दोबारा नहीं आया। उसको मालूम है मैम कि मैं जाने वाला। अब देखिए उसने एक किसी क्रिमिनल का नाम भी ले दिया है जो इस समय भारत के एक जेल में है कि इसका हाथ था उसको मारने में। ये पता नहीं कब कहाँ रुकेगा। और एक चीज़ आपको बता दूं, डिप्लोमेसी में हमने अपने उच्चायुक्त हाई कमिश्नर को वापस बुलाया इससे पहले कि ये एक्सपेल कर दे उसको, और उसकी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी लेके छीन के फिर कहे अब इसकी गिरफ्तारी करते हैं। तो कहता है कि he is a person of interest. Trudeau साहब, you are of no interest to India, और अगर ज़्यादा कुछ करोगे, मैम मैं कहना नहीं चाहता कुछ, लेकिन हो सकता है कि मैं खुद ही कुछ एक्शन लूँ, नॉट गवर्नमेंट, मी इंडिविजुअली, कि शायद किसी कोर्ट से कहूँ कि ट्रूडो साहब को समन करो, भारत की बेइज्जती क्यों कर रहा है।
जी बिल्कुल सर, देखिए लगातार हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ट्रूडो की तरफ से कैसे जहर उगला जा रहा है भारत के खिलाफ। अब और ज्यादा जानकारी आपको ग्राफिक्स के जरिए हम देते हैं, क्योंकि भारत विरोध से क्या ट्रूडो जीतेंगे सवाल खड़ा होता है, क्योंकि कनाडा में अगले साल प्रधानमंत्री पद का चुनाव हो, होना है और ऐसे में जस्टिन ट्रूडो और उनकी लिबरल पार्टी के खिलाफ लहर इस वक्त वहां पर देखने को मिल रही है। लगातार उनकी लोकप्रियता कम होते हुए नजर आ रही है। महंगाई, उसके अलावा हाउसिंग सेक्टर की बात करें, संकट से जो लोग हैं काफी ज्यादा इस वक्त परेशान है और सहयोगियों ने ट्रूडो से समर्थन वापस भी ले लिया है और लोगों का ध्यान भटकाने की कोशिशों में इस वक्त ट्रूडो पूरी तरह से नजर आ रहे हैं। और इसी तरह इसलिए हम लगातार आपको बता रहे हैं कि भारत के खिलाफ बयानबाजी करते हैं, ध्यान भटकाने के लिए भारत विरोधी एजेंडे को हवा दे रहे हैं। कनाडाई संसद के विरोध में समिति में ट्रूडो की पेशी भी, और उधर पेशी से पहले ट्रूडो ने भारत पर झूठे आरोप लगा दिए। एक बार नहीं, दो तीन बार, कई बार आरोप लगा चुके भारत के खिलाफ और भारत विरोधी एजेंडे से समर्थन बढ़ाना चाहते ट्रूडो, क्योंकि उनकी लोकप्रियता काफी ज्यादा कम हो रही है, इसलिए वो खालिस्तानी जो समर्थक है वहां पर उनके पास जाते हैं कि आप मुझे वोट कीजिए, मैं आपकी बात करूंगा। तो इसलिए हम लगातार आपको बता रहे हैं कि भारत विरोध से क्या ट्रूडो जीत पाएंगे या फिर नहीं, ये तमाम सवाल खड़े होते हैं।
एक बात और मैं यहाँ पे समझना चाहती हूँ Deepak Vohra जी कि जो ट्रूडो कर रहे हैं वो तो कनाडा को बहुत पीछे ढकेल रहे हैं। देखिए कनाडा भी इन चीजों से ग्रस्त है, आतंकवाद से वो भी ग्रस्त है, तो क्या इतने ज्यादा सेल्फिश हो चुके हैं ट्रूडो कि वो भूल गए हैं कि कनाडा के लोगों के हित के लिए क्या करना है? वो तो कनाडा के लोगों का भविष्य बर्बाद करने की कोशिशें कर रहे हैं।
आपने बिल्कुल सही फरमाया। मैं मैं फ्रांस में पहली पोस्टिंग में था, वहाँ के एक शहंशाह थे लुई कैथोर्स, लुई द फोर्टीन, क्या बोले थे? लेता से मुआ, यानी देश वो मैं हूँ। ट्रूडो मेरा ख्याल उसकी बहुत किताबें पढ़ता है और बौखला गया है। और इसको बोलिए अगर आप वो सुन रहा है, थोड़ी चरस कम खाया कर टाइगर, थोड़ी अकल आ जाएगी तेरे को।
नहीं, लेकिन Deepak Vohra जी इससे बात आगे है, बहुत आगे है, क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जो राजनीति में सत्ता के जाने को बर्दाश्त नहीं कर पाते। क्या ट्रूडो को भी अब ये समझ में आ चुका है कि क्योंकि वहां पर जो खालिस्तानी है वो उसको सपोर्ट करते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, इलेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं, इसलिए वो खुल करके आ गया है सामने? क्योंकि समझिए आप, आतंकवाद का साथ देना अपने आप में गलत है।
आपने बिल्कुल सही कहा है कि उसको डर है कि मैं हार जाऊंगा। अब उसको ये भी डर है कि सरकार मेरी बहुत जल्दी टूट जाएगी और शायद उसको एक या दो सीटें मिलेंगी, अपनी सीट भी हार जाएगा। तो इस समय मैम डूब डूबते को तिनके का सहारा, जो कुछ वो कर सकता है, यहाँ हाथ मार रहा है वहां हाथ मार रहा है, वो करता जाएगा।
नहीं, सवाल नहीं, सवाल तो ये है कि अगर आप हार रहे हैं तो क्या आप आतंकियों का साथ देंगे, आप गलत का साथ देंगे, आप किसका साथ देंगे, सवाल खड़ा होता है। लेकिन मैं ये भी जानना चाहूंगी, क्योंकि कनाडा में हमारी संख्या, भारत के जो लोग हैं बड़ी संख्या में वहां पर रहते हैं, ऐसे तो उनके लिए भी खतरा है।
हंड्रेड परसेंट। और मुझे डर है कि जो अब बहुत लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, कैनेडियन सिटीजन्स हैं ऑफ इंडियन ओरिजिन या भारत मूल के जो लोग, भारतवासी जो वहाँ काम कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उन पे कहीं हमला ना हो और फिर ट्रूडो बैठ के बोलेगा we will not tolerate this और करेगा कुछ नहीं।
नहीं, एक और बात है, देखिए इस वक्त जो स्थितियां बनी हुई है कनाडा और इंडिया के बीच, मुझे नहीं लगता है कि इससे पहले इस तरीके की सिचुएशन कभी आई थी और सिर्फ ट्रूडो की वजह से ही हुआ।
नेवर हंड्रेड परसेंट। और मैं, मुझे इक्यावन साल हो गए हैं कूटनीति में, मैंने कभी नहीं देखा कि मेरे मंत्रालय इतना पावरफुल रिजेक्शन किया है किसी दूसरे देश के आरोपों का।
वोरा साहब, आप ये भी एक बार समझाइएगा, क्योंकि इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि भारत विरोधी एजेंडा या भारत विरोधी बात ट्रूडो पहले भी कह चुके हैं। साल 2018 में जब वो आए थे उस वक्त भी उन्होंने, हमने देखा था कि एक पूर्व मंत्री की हत्या जिस आतंकी ने की थी उसको उन्होंने डिनर पर बुलाया, यानी कि मंशा तो उनके 2018 से ही साफ है, अभी 24 या 2023 से नहीं, उससे पहले से हम लगातार देख रहे हैं।
ये ये कनाडा की एक समस्या है और क्लाउन ऑफ कनाडा पूरी तरह से जो ट्रूडो है इसको दोहराता है, इसको हम देख रहे हैं। बड़ा देश है, छोटी मानसिकता है। ट्रूडो को मालूम है कि भारत उसकी बात सुनेगा नहीं, ना कभी सुनी है। अगर मैम आज का तो भारत आप जानती हैं, ना आंख झुका के ना आंख उठा के, आंख से आंख मिला के बात करता है, तो वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर रहा कि किस तरह से मेरे पांच फाइव आइज बोलते हैं उनको, जो पांच अंधे देश हैं, जो जो ट्रूडो, जो मैंने उनको ब्रीफ किया, इसको ब्रीफ, मैंने टैक्सी वाले को बोला, मैंने वेटर को बोला ये हो रहा है। He has lost it completely ma'am, there is no two doubts about it. लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा, जो कनाडा का ये नुकसान कर रहा है, अगले साल या उससे बाद कनाडा को भुगतना पड़ेगा।
और कनाडा और इंडिया के रिश्तों का सबसे खराब दौर ये चल रहा है, जैसा Deepak Vohra जी आप ये कह भी रहे हैं, आपको लगता है इंटरनेशनल लेवल पर कनाडा का बॉयकॉट होना चाहिए?
होएगा 100% मैम। भारत इस समय ग्लोबल साउथ का लीडर है, 130 देश हैं, वो भारत की बात सुनते हैं, ना कि इस रेसिस्ट आदमी की जो जिसका कोई व्यक्तित्व नहीं है, जिसकी कोई पर्सनालिटी नहीं है, जिसके दिल में, इसके दिमाग में या दिल में जरा सी भी सच्चाई नहीं है। उसके अपने लोग कहते हैं कि ये झूठा है।
देखिए वोरा साहब, जी ट्वेंटी में आए तो गले लगे, लेकिन पीठ पर छुरा यहाँ पर घोंपते हुए नजर आ रहे हैं इस वक्त, ये कहना गलत नहीं होगा। लेकिन आप ये बताइए कि भविष्य अगर आप देखें तो क्या नजर आ रहा है आपको कनाडा का?
कनाडा की इकोनॉमी को सही होने में बहुत टाइम लगेगा और उसके पास बहुत कम बचा है इस समय। हाँ, उसके पास प्राकृतिक साधन बहुत हैं, लेकिन सही प्रकार से उनका प्रयोग नहीं कर रहा। इस समय वो अपनी सोशल इंजीनियरिंग करने की कोशिश कर रहा है कि इंडियन कम्युनिटी किसी तरह से, सिख कम्युनिटी, खालिस्तानी कम्युनिटी मुझे सपोर्ट करे, मैं वापस आ जाऊँ। ये इतनी जल्दी नहीं होता, इसमें कई साल लग जाते हैं। और फाइनली ट्रूडो साहब, अगर इतनी मोहब्बत है खालिस्तान की, आपका इतना बड़ा देश है, इतनी कम आबादी है, वहीं पर बना दो ना उसको, क्या समस्या है?
और 1985 को ये ट्रूडो क्यों भूल जाते हैं? ऑपरेशन कनिष्क को ये क्यों भूल जाते हैं?
हाँ हाँ।
इनके ही तो लोग मारे गए थे और उसके पीछे कौन था? खालिस्तानी थे। ये इसको क्यों भूल जाते हैं? ये तो सीधे सीधे वही बात है ना कि अपने अपने देश का ही साथ आप नहीं दे रहे। जब भी बात आती है खालिस्तानियों की, सबसे पहले वो तस्वीर सामने आती है, वो विमान सामने आता है जिसमें इतने लोग सवार थे, और उसके बाद भी ट्रूडो कोई समझ नहीं आ रहा। ट्रूडो जैसा Deepak Vohra जी कह रहे हैं कि सिर्फ एक ही मकसद है, सत्ता मिल जाए, चाहे वो किसी भी कीमत पर मिल जाए। Last comment sir.
Last comment यही है कि मैम, अभी आपने जिक्र किया कनिष्का एयरक्राफ्ट का, 39 इयर्स हो गए हैं उसको नीचे गिरे हुए, और अभी कनेडियन पुलिस का एक बयान आया, हमारी इन्वेस्टिगेशन अभी तक चल रही है, 39 इयर्स, अब 300 साल और रुक जाओ, 300 साल के बाद उनका जो है फाइनल डिसीजन आ जाएगा। बेवकूफ़ हैं, हमारी पुलिस की तरह नहीं है, बहुत जल्दी हम काम करते हैं। ये खो चुके हैं मैम, ये रहते हैं गुजरी हुई दुनिया में, हम आज की दुनिया में रहते हैं।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और इसलिए हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान की राह पर चल चुका है और हालात आप देखते हैं कि कैसा होने वाला है। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इस बड़ी खबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, हम जल्द वापस लौटेंगे, आप बने रहिए republic bharat के साथ।